नमस्कार मैं सूरिकान तिवारी एक वैवसाई हूँ तथा पीछले 20 वर्सों से कोल के साथ बिवीन प्रकार के वैवसाई करता आ रहा हूँ समाजीक छेतर से जुड़ा हूँ और अपने समाजीक उत्तरदायत का निर्वहन करते हुए वैवसाई करता रहा हूँ मैं वैवसाई जगत के अलावा समाजीक राजनेतीक छेतर से भी जुड़ा हूँ मेरी राजनेतिक विचारधारा चाय जो भी हो मेरे सम्मन सभी से अच्छे रहे हैं जब प्रदेश में भारती जंदापार्टी की सरकार थी तब भी मंत्री मंडल के वरिष्ट जनों और भाजपा पताधिकारियों से मेरे बहुत मधूर सम्मन थे भाजपा के सासन के 15 वर्सों में भी मैं एक कारोबारी था और आज भी हूँ हाली में 30 जून 2022 को हमारे यहां आयकर युभाग गौरा सर्च और सर्वे आप्रेसन किया गया जिसे आम तोर पर मीडिया में IT रेट के नाम से भुकाला जाता है आयकर युभाग की टीम हमारे यहां से अपना सर्च और सर्वे आप्रेसन करके संपन करके चली गई मुझे यह मीडिया के माध्यम से पता चला है कि पूरु मुख्यमंतरी आदर्णी डक्टर रमन सिंग जी ने मेरे घर हुए आयकर रेट के आधार पर मुझे गिरपतार किया जाने की मांग की है मुझे इस बात का बेहत दुख है कि कि किसी सक्षम पदाधिकारी द्वारा मुझे अपरादी घोसी किये जाने से पहले ही केंद्री राज्यमंतरी रहे हैं मुझे लगता है उन्हें यह अच्छी तरह से मालूम होगा कि आयकर की कारवाई होने मात्र से व्यक्ति अपरादी सिद्ध नहीं हो जाता आज मेरे जो भी व्यरसाइक प्रतिष्ठान है और वे कोई आज से नहीं चल रहा है मैं 2002 से कोल वैसाइ में काम कर रहा हूँ और ये बाट डक्टर रमन सिंगी यह उन सभी लोग अच्छे से जानते हैं मेरे घर पर आयकर द्वारा जो सर्च यह उन सर्वे किया गया उसमें अगर कोई भी संपत्ती प्रस्णा दीन होती है या कहीं टेक्स संबंधी कोई बात आती है तो उसे निराकरण की एक निरधारित विवस्था है यदि हमारे प्रतिष्ठानों पर कोई टेक्स दाइप निकलेगा तो उसे हम चुका देंगे हम वैपारी हैं कोई अपर लाग नहीं रहा है आपके कारेकाल में आपके मंत्रियों पर जमीन की भारी मात्रा में अफराते प्रीक तफरी के आरोप लगे थे उसके लिए आपको भी जेल जाना चाहिए आपके पुत्र अभिसेख सिंग और अभिसाक सिंग के नाम से पनामा पेपर्स रंगे हुए थे टेक सेवन देशों में बैंक खाते खोल कर अपनी काली कमाई छिपाने के आरोप लगे थे आपकी जिम्मेदारी भी आपको स्विकार करके जेल जाना चाहिए आपके कारेकाल में हजारो करों रुपया कर नागरिक आपूर्तिनी गम घुटाला हुआ था आपकी ही जाँच एजनसी योडबल ने जो डायरी जब्त की थी उसमें इस पष्ट उलेक था कि किसी भी सीएम मेडम सीएम को पैसे दिये जाते थे उसके लिए आपको नयतिक्ता के अधार पर जेल चले जाना चाहिए प्रदेश के बच्चे बच्चे में चर्चा थी कि सीएम हाउस में पहेज में डीके हस्पिटल दिया था जिसने वहां मनवानी की भाई भ्रष्टाचार के आरोप घिर गए थे आपकी विभागी मंत्री भी जिसके सामने नहीं चलती थी ऐसे दमाद को फ्री हेंड देकर जनता के पैसों की लूट का आउसर आपने उसे दिया उसके लिए आपकी सहपर स्टीट फंड कंपनियां प्रदेश के भोले बारे लोगों को हजारों करों रुपे लूट कर भाग गई और बेचारे एजेंटों को आपने अपरादी बनाकर जेल में डाल दिया उसके लिए आपको जेल जाना चाहिए आपकी सरकार की घंगोर लापरवाही अव्यवस्था और कांग्रेस मुक्त भारत के लक्ष के चलते 2013 में जीरम घाटी कांड में हमारे नेता सुरक्षाबलो के जवान मारे गए उसके खून का दाग आपके दामन पर है डाक्टर रमन सिंग जी आपको उसके लिए भी जेल जाना चाहिए आपके सासनकाल में आप करी माओं के दर्भासाय निकाले मोतिया बंद के आप्रसन के नाम पर कई लोगों को अंधा बना दिया गया जहलिया मारी जैसे कांडों में बच्चियों का योन सोसन किया गया उसके लिए भी आपको जेल जाना चाहिए डाक्टर रमन सिंग जी अच्छी तरह से याद होग मैं मीडिया के माध्यम से डाक्टर रमन सिंग जी से पूछना चाहता हूँ कि जब आप प्रदे से पंदरा साल तक सत्ता में थे मैं उस समय भी व्यासाय कर रहा था आप से आपके मंद्रि मंदल के लोगों से पार्टी के निताओं से मेरे उस समय भी संबन मधूर थे क्या आपके किसी मंत्री ने मेरी उस שמय कोई भी अनुचित मदद की थी मेरे सभी से मधूर संबन रहे ना तो मैंने कभी उस समय किसी की सहेता ली और आज किसी की सहेता ले रहा हूँ मैं एक स्वाहिम अनी 36 गड़िया हूँ 36 गड़िया आदमी हूँ 36 गड़िकी मिट्टी में मै को अपना समझता हूं मुझे अब बात समझ नहीं आ रही है डक्टर रमन सिंग आयकर विभाग के इस कारवाई को क्यों राजनितिक रंग देना चाहते हैं मैं आपको बताता हूं डक्टर रमन सिंग की क्यों इसे राजनितिक रंग दे रहे हैं 30 जून को आयकर विभाग ने हमारे हाँ छापा मारा आयकर की छापा मार टीम ने हमारे हाँ घर पर छापा बोला हमारे घर के लोगों को भैबीत किया आयकर की टीम को एधिकार नहीं होता कि वो सर्च उन सर्वे की कारवाई के दारान किसी से मार्पिट करें लेकिन मुझे आय मेरे किसी भी वैसाय से कोई संबंध ही नहीं तो मैं ऐसा जूठा वयान कैसे देता स्रीमती संभी लोग मुझे जानते पहचानते हैं उनसे मेरी बीच-बीच में टेलिफॉनिक बात भी होती है मैं जब कभी जनता के काम करवाने के लिए मुख्यमंत्री कारलाय जाता हूं तो कई बार मेरी उनसे भेंट और मुलाकात होती है स्रीमती स्वोमेचर रस्या के लिए दिकारी नहीं है जिन से मिरे अच्छे संब्ण है पर्देश के भागवाग वाले किसी भी तरह से मुझे साम दाम धंड भेष से yeही कहलवाना चाहते थे इसलिए उन्होंने मुझे प्रदेश में सत्ता पर अर्दन करके मुख्य मंत्री बनने तक का प्रस्ता दिया मुझे आयकर की टीम के अफसरों ने ये भी अकेले में कहा कि प्रदेश के 40 से 45 इधायकों से मेरे बहुत अच्छे सम्मन्द हैं उनकी एक सुची बना लूँ ब में आयकर वालों ने इतना टर्चर किया मैं एक वैसाई हूं लोग तंत्र में और इस देश के संविधान में इस देश के कानून में मेरा पूरा विश्वास है मेरे साथ आयकर विभाग के लोगों ने जो भी किया है जितना भी मुझे टर्चर किया मुझे पर अमानवी तक गिर गई है इसलिए आज देश में अधाना बन गई केंद्री एजेंसिया विपक्ष का दामन करने का हथियार बन गई है केंद्री एजेंसिया कारवाई करती है डक्टर रमन सिंग्या धरमकोसिक जैसे बड़े लोग उसे राज्यतिक रंग देकर उसका लाब उठाने का प्रयास करते हैं जो की उचित नहीं है यदि किसी प्रकार के नियम काईदों को लेकर कोई चूख हुई है तो उससे सुधारा जा सकता है उसके लिए ग्राजितिक तमसा खड़ा करने की कोई आउ सकता नहीं है यदि वैपारी होना कारूबार करना गुना है यदि जीवन मे कानुनी व्यस्ताय होंगी मैं उसको पूरा करूँगा पूरा करता आया हूँ लेकिन कृपा करके मेरे घर पर पड़े आयकर छापों को राजितिक खेल मत बनाईए उसे सियासी रंग मत दीजिए मुझ पर या उपकार कीजिए मेरे घर पर पड़े छापों इन छापों को बढ़ा चड़ा कर ना देखा जाए इसे आयकर विभाग की कारवाई रहने दिया जाए इसकी मन चाही व्याक्षा मत कीजिए मन चाहे अर्थ मत निकालिए और मैं आज आप सभी के माध्यम से इस पष्ट कह रहा हूं कि यदि मेरे साथ मेरे परिवार के साथ कोई अब घात होता है किसी सदर्श के साथ को दुरगटना होता है तो उसके लिए केंद्री आयकर विभाग तथा प्रदेश भाच्पा के वे निता जिम्मेदार होंगे जो प्रदेश में सत्ता प्रवर्तन के लिए मुझे बली का बखरा बनाने की साजिस कर रहा है मैं महात्मा गांधी क आदर सुपर चलने वाला वेक्ती हूं मैं अन्याय के खिलाब आखरी आखरी सांस तक लड़ूँगा है मैं जूट के खिलाब अपने आखरी दम तक संघर्ष करता रहूँगा धन्यवाद जय हिं जय चतिरगार जय भारत